हे गाइस व्हाट्सअप तो आज बात करने वाले हैं जो Royal Enfield की बाइक्स है, उनके ऊपर बहुत ज़्यादा वेटिंग पीरियड चल रहा है, अराउंड दो, ढाई, तीन, चार, पाँच छः महीने तक भी चल रहा है। तो बहुत से बाइक कमेंट्स में पूछे रहते हैं कि कौन सी ऐसी बाइक्स हैं जिन पर वेटिंग पीरियड कम है, हमें परचेज़ करनी है। तो मैं आज आपको पाँच बाइक्स बताऊँगा, जिसमें मेन तो तीन ही होंगी जिन पे कम वेटिंग पीरियड है, लेकिन पीछे वाली दो भी जो फोर्थ एंड फिफ्थ नंबर पे है उन पे भी ठीक ठाक सा ही वेटिंग पीरियड है। तो स्टार्ट करते हैं हम नंबर वन बाइक से। तो वो है जो आपकी बुलेट आप देख रहे हैं, इसमें जो एक्स मॉडल आता है, Bullet 350x kick start वाला ही, जो इससे भी नीचे आता है वो वाला मॉडल है जो, उसकी waiting period around one month की है। वो आप बाइक परचेज कर सकते हो। बुकिंग के बाद आपको एक महीने में बाइक मिल जाएगी। तो जो सबसे कम वेटिंग पीरियड चल रहा है वो उसी बाइक का चल रहा है, Bullet 350x का। उसके अंदर आपको बुलेट जैसा ही है वो बाइक, उसमें सेल्फ स्टार्ट नहीं आता है, ठीक है ना। और उस पर वेटिंग पीरियड सबसे कम है, क्योंकि इन बाइकों के ऊपर वेटिंग पीरियड Royal Enfield ने इसलिए कम रखा हुआ है क्योंकि ना तो ये बिकती हैं ज़्यादा और Royal Enfield इनकी सेल्स को इंक्रीज़ करना चाहता है। इसमें आपको स्टैंडर्ड में ही कलर मिल जाएंगे, ग्रे, ब्लैक टाइप के और कलर आते हैं दो तीन। तो अगर आपको जल्दी है बाइक लेने की तो आप Bullet 350x ले सकते हो। इसके ऊपर सबसे कम वेटिंग पीरियड है फ़िलहाल। आपको 25 डेज़ में बाइक मिल रही है आराम से, कोई ज़्यादा लंबा चौड़ा सिस्टम नहीं है। एक मंथ में तो कहीं पे भी ले लो आप, सब जगह मिल रही है, ठीक है। सेकंड नंबर जो बाइक है वो है Bullet 350x es, जो स्टैंडर्ड से थोड़ी ऊपर आती है, बुलेट में ही है वो, इलेक्ट्रा आप कह सकते हो जिसको, जिसके अंदर इलेक्ट्रिक स्टार्ट आपको देखने को मिलता है। Bullet 350x es जो बाइक है वो भी आपको अराउंड एक मंथ की वेटिंग पीरियड पे मिल रही है, दो चार दिन ऊपर नीचे आप कह सकते हो। एक मंथ की वेटिंग पीरियड पे Bullet 350x es भी आपको सभी कलर मिल जाएंगे। उसके अंदर रेड भी आता है, ब्लैक भी आता है, तो जो भी उसके अंदर कलर आते हैं, अगर आपको जल्दी बाइक लेनी है तो आप Bullet 350x es की तरफ जा सकते हो। वो भी अच्छी बाइक है, स्टैंडर्ड ही है वो। उसके अंदर आपको सेल्फ स्टार्ट भी देखने को मिल जाता है, बुलेट वाली सीट आती है उसके अंदर, और यही वाला इंजन। बहुत से भाई जो हैं वो बोल रहे हैं कि हमें बुलेट नहीं लेनी है जिसके अंदर सेल्फ स्टार्ट नहीं है, और नए वाला क्लासिक हमें पसंद था, पसंद नहीं है सॉरी, और पुराने वाला क्लासिक हमें पसंद था, तो हम क्या लें। तो उनके लिए भी एक अच्छा ऑप्शन है Bullet 350x es। उसके अंदर आपको सेल्फ स्टार्ट भी देखने को मिलता है और क्लासिक वाली फील भी है क्योंकि उसके अंदर सेम इंजन है, ठीक है, जो क्लासिक के अंदर आता था। तो आप Bullet 350x es की तरफ भी जा सकते हो जिनको पुराने वाली क्लासिक पसंद है। और नई बाइक भी मिल रही है फ़िलहाल, और उसका वेटिंग पीरियड भी जैसे मैंने आपको बताया वन मंथ का ही है, ठीक है। थर्ड जो बाइक है वो है जो न्यू वाली क्लासिक है। हाँ जी, जो न्यू वाली क्लासिक है उसके जो अंदर जो सिंगल चैनल वाला जो सीरीज़ है, Redditch सीरीज़, उस पर भी आपको एक मंथ की ही लगभग वेटिंग पीरियड मिल रहा है, एक मंथ पाँच दिन, एक मंथ के अराउंड, ठीक है ना। वो बाइक भी आप परचेज़ कर सकते हो क्योंकि वो बाइक को Royal Enfield प्रमोट कर रही है, उसको ज़्यादा लोगों ने पसंद नहीं किया है, तो Royal Enfield चाह रही है कि वो बाइक भी बिके, तो उस पर वेटिंग पीरियड कम है, आपको एक महीने के अंदर आराम से मिल जाएगी। अगर आप Redditch सीरीज़ वाली सिंगल चैनल ABS वाली बाइक लेते हो, उसके अंदर कोई डिफरेंस नहीं है, सिर्फ उसके अंदर आपको सिंगल चैनल एबीएस मिलता है और सिंगल डिस्क ब्रेक मिलती है, इतना ही डिफरेंस है, बाकी कोई ज़्यादा मच डिफरेंस नहीं है उसके अंदर। तो अगर आपको पसंद है तो आप वो ले सकते हो। दो लाख दस हज़ार रुपये का उसका प्राइस है ऑन रोड हरियाणा के अंदर। सबसे बेस मॉडल आप कह सकते हो, नए वाले Classic 350 का बेस मॉडल जो है वो आपको जल्दी मिल रहा है, मतलब एक मंथ की वेटिंग पीरियड के अंदर आपको मिल रहा है। तो फोर्थ नंबर पे अगर हम कहें तो मिटियोर है जो वो आपको मिल जाएगी। और पाँचवें नंबर पे स्टैंडर्ड, इनका टाइम जो है वो forty five month forty five days के अराउंड चल रहा है। मैं मिटियोर इसलिए कह रहा हूँ, मिटियोर पे तो टाइम बहुत ज़्यादा है, लेकिन मिटियोर के अंदर जो फायरबॉल रेड और फायरबॉल येलो जो कलर आता है, वो वाले जो दो कलर हैं, बेस मॉडल है शायद वो मिटियोर का, तो वो जो है आपको 45 डेज़ की वेटिंग पीरियड में मिल रहा है। अगर आप वो लेना चाहें तो वो ले सकते हो, वो भी अच्छी बाइक है तो मिटियोर ही, लेकिन वो सबसे कम बिक्री है मिटियोर में। जो फायरबॉल रेड और फायरबॉल येलो बाइक है तो वो आपको 45 डेज़ में ईजिली मिल जाएगी। और स्टैंडर्ड भी बहुत सारे शोरूम्स के ऊपर जो Bullet 350 है जो आप देख रहे हो वीडियो के अंदर, ये वाली बाइक भी आराम से आपको 45 डेज़ में मिल रही है, ठीक है ना। कहीं कहीं दो मंथ की वेटिंग भी है, लेकिन जो नए वाली क्लासिक है उसकी वेटिंग थोड़ी ज़्यादा है। तो ये पांच बाइक्स हैं जो आपको जल्दी मिल जाएंगे अगर आप लेना चाहें तो। बहुत से भाइयों ने कमेंट किया कि कौन कौन सी बाइक्स हैं हमें थोड़ी जल्दी मिल नहीं रही, हमने तो दो महीने हो गए, तीन महीने हो गए बुकिंग कराए, मिल ही नहीं रही है बाइक। तो आप, आप उसी बुकिंग अमाउंट के अंदर आप बाइक चेंज कर सकते हो शोरूम पे जाके, जैसे मैंने आपको बताया। अगर आपको जल्दी है थोड़ी तो Bullet 350x आप लो, और एक्स ई एस हो गई सेकंड नंबर पे, और थर्ड पे जो नई Classic 350 है उसकी Reddit सीरीज़, और फोर्थ नंबर पे स्टैंडर्ड आप कह सकते हो, और पाँचवें नंबर पे फायरबॉल येलो और फायरबॉल जो मिटियोर के अंदर कलर है वो, ठीक है। लेने से पहले एक बार आप बाइक की टेस्ट राइड ज़रूर लें, शोरूम के ऊपर जाके फिजिकली देखें, यूट्यूब वगैरह पे वीडियोस देखें, मेरे चैनल पर भी लगभग सभी बाइकों की वीडियो है, वहाँ पे भी आप देख सकते हो। तो ये जो बाइक्स हैं इनकी वेटिंग पीरियड कम है, अगर आपको पसंद नहीं है तो मत लें, थोड़ा दिन और वेट कर लें। लेकिन आपको ज़्यादा ही जल्दी है, कोई भाई भाइयों को जल्दी होती है, किसी को गिफ्ट करना होता है, किसी को किसी को कुछ करना होता है, ठीक है, और शादियों वगैरह का भी सीज़न चल रहा है, तो बहुत से लोग हैं भाई अपने अपने रीज़न हैं बाइक्स लेने के। और मैं एक चीज़ और आप यहाँ कहूँगा कि आप अपने आसपास की जो सिटीज़ हैं दूसरी, उनमें भी जाके पता करें, आपको क्या पता वहाँ पे जल्दी बाइक मिल जाए। बहुत से शोरूम होते हैं जहाँ पे मिल जाती है बाइक, बड़े शोरूम्स पे भी आप जाके पता कर सकते हो। आप थोड़ा सा चले जाओ ट्रैवल करके, फिर आप बाइक को राइड करके ला सकते हो। तो ये कुछ सोल्यूशन है अगर आपको जल्दी बाइक लेनी है। होप आप भाइयों को वीडियो अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.